प्लीज आज एक प्रामिस करो कि टेंशन कोई भी हो सल्यूशन है कहीं ना कहीं उसका सल्यूशन है और वो सल्यूशन आत्मा त्यप बिलकुल नहीं है कभी नहीं है किसी हालत में नहीं है देखो मैं कितना भी ग्यान देदू सोचना आपको खुदी है कि आपकी जान आपकी चाहे कोई भी बड़े से बड़ा स्ट्रेस हो लाइफ में एक बार इमेजिन करो अपने माबाप की हालत अगर उन्हें पता चले कि तुमने अपनी जान ले लिये, खुद खुशी कर लिये, शायद आप सोच भी नहीं सकते कि उनको कैसा फील होता होगा। एकदम डारिक बोलू दिल से बोलू, मेरा पहला नाशनल अवार्ड जो मुझे आज हमारे आदरनी राश्टर पती जी के हातों से मिलेगा, मैं बता नहीं सकता कि कितनी खुशी हो रही है, आपको बता जिस दिन इस नाशनल अवार्ड की अनाउंसमेंट हुई थी थी ना, उस दिन मैं अपनी मां से बात करते हुए अपने बच्पन का एक दिन याद कर रहा था, जिस दिन एक्जाम का रिजल्ट आया था और मेरे मांक्स बिलकुल अच्छे नहीं थे, आप लोगों से जूटने ही कहुँगा, मैं उस कक्षा में फेल हो गया था, रिपोर्ट कार्ड लाते हुए मैं ये सोच रहा था कि आज घर में बड़ी कुटाई होने वाली रहा है, उस दिन मेरे पिता जी ने मुझे सामने बिठाया और बड़ी शांती से कहा, देखो बेटा तुम करना क्या चाहते हो, ये बताओ मुझे, बताओ करना क्या चाहते हो, मैंने का पापा मैं स्पोर्ट में मन लगता है मेरा, मैं खेल कूट करना चाहता हूं, खिलारी बनना चाहता हूं, उन्होंने का ठीक है, फिर उसमें ध्यान दो, हम सपोर्ट करेंगे, साथ में थोड़ी पढ़ाई भी करो आप इश्वास नि करोगे, खेलते खेलते, मैं मार्शल आर्ट करने लग गया मैं मौडलिंग में आ गया, एक्टिंग शुरू कर दी उन्होंने हर चीज में मुझे सपोर्ट किया अगर उस दिन मेरे पेरेंट्स ने ये ना समझाया होता कि मेरी स्ट्रेंथ किस चीज में है, तो आज मैं सोच भी नहीं सकता कि ये नैशनल लवार्ट कभी मेरे हाथ पर उटा ये अपने लाइफ की कहानी मैं आपको एक वज़े से सुना रहा हूँ कुछ दिन पहले अकपार में मैंने पढ़ा था कि एक IIT के स्टूडेंट्स ने फासी लगा के आत्मा अत्या कर ली, स्ट्रेस में था पढ़ाई के लिए उससे कुछ दिन पहले मुंबई में एक मैनेजमेंट स्टूडेंट्स ने एक फाइव स्टा होटल के रूम से चलांग लगा कर अपनी जान दे दी, एक्जाम में फेल हो गया था मैं कहीं ये भी पढ़ रहा था कि करीब आठ लाख लोग हर साल वर्ल्ड में अपनी जान खुद ले लेते हैं और उसमें तकरीबन डेड़ लाख लोग सिर्फ हिंदुस्तान से होते हैं और यंग लोगों में आत्महत्या के सबसे बड़े कारण जो होती है वो होती है पढ़ाई या फिर रिलेशन्शिप का स्ट्रेस क्यों तुम्हारी जान एक एक एक्जाम के माक्शीर से सस्ती हो गई है नहीं ऐसा क्या पढ़ा ही कर रहे हो इससे तो देश के लिए सरहत पे जाके जान लगा दो दाव पे चाहे कोई भी बड़े से बड़ा स्ट्रेस हो लाइफ में एक बार इमेजिन करो अपने माबाप की हालत अगर उन्हें पता चले कि तुमने अपनी जान ले लिए खुद कुशी कर लिए शायद आप सोच भी नहीं सकते कि उनको कैसा फील होता होगा मान लिया कि आपका स्ट्रेस बहुत बड़ा है पर इतने हलके में मत लो अपनी लाइफ को यार आपको पैदा करने वालों को जिन्दगी का सबसे बड़ा दुख दे के मत जाओ और पेरेंट से भी यही कहूंगा यही पूछना चाहूंगा कि कहां गया वो जमाना कहां गया वो जमाना जब आप लोग अपने बच्चों के साथ डिनर टेबल पे बैटके बाते किया करते थे पूछा करते थी कि कैसा चल रहा है आपके दोस्त कैसे है पढ़ाई कैसी चल रही है आज आपका बच्चा आपको अपना स्ट्रेस कैसे बताएगा जब आप भी अपने फोन में आखे गाड़ के बैटे हो और आपका बच्चा भी फेस्बुक पे फ्रेंड्स डून रहा है ऐसा क्यूं होता है कि जब बच्चे को हाथ पाउं पे चोट लगती है तो आप फट से डॉक्टर को भुला लेते हो लेकिन अगर उसे दिमाग में स्ट्रेस हो तो हम बस एक लेक्चर जाड़ देते हैं कहते हैं बिटा नो थिंक पॉजिटिव बिटा थिंक पॉजिटिव देखो मैं कितना भी ग्यान दे दू सोचना आपको खुदी है कि आपकी जान आपकी सबसे कीमती चीज़ है कोई स्ट्रेस आए ना तो उसको बोल देना बहुत अच्छा है अपने अंदर घुलना उसको अंदर रखना दबा के रखना बिलकुल नहीं किसी दोस्त को बोल दो या अपने माबाप से शेर करो मेरे एक फ्रेंड ने उस दिन वाटसाप पे एक बहुत काम की बात फौवर्ट की थी एक हॉस्पिटल की ओपन हार्ट सरजरी यूनिट के बाहर एक शेर लिखा हुआ था मैं आपसे शेर करना चाहता हूँ महां लिखा हुआ था कि अगर दिल खोल लेते अपने यारों के साथ तो आज खोलना ना पढ़ता ओजारों के साथ भाईया मुझे एक promise करो कि आज please आज एक promise करो कि tension कोई भी हो, solution है कहीं न कहीं उसका solution है और वो solution आत्मा त्यप बिलकुल नहीं है कभी नहीं है, किसी हालत में नहीं है अपना ध्यान रखो मिलते हैं फिर Till then, next time, goodbye जैहिन